देखिए, जैसे ही Amit Shah की बैठक Nitish Kumar के साथ समाप्त हुई, Amit Shah ने अपने नेताओं के साथ बैठक शुरू कर दिया है। जी हां, Nitish Kumar के साथ बैठक समाप्त होने के बाद Amit Shah ने अपने तमाम प्रदेश के नेताओं के साथ बैठक शुरू कर दी है और ये बैठक लगभग एक घंटे तक चलेगी। Amit Shah अपने नेताओं से बातचीत करेंगे और उस बातचीत में यह भी होगा कि Nitish Kumar से क्या बातचीत हुई है और यह भी होगा कि आखिर प्रदेश के किन-किन नेताओं ने Nitish Kumar पर टिप्पणी की है और किस तरह की टिप्पणी की है, क्योंकि कहा यह जा रहा है, राजनीति के जानकार बता रहे हैं कि पुराने दोस्त जो हैं वो जब दुश्मन बन जाते हैं और फिर जब वो मिलते हैं तो दुश्मनी छोड़कर दोस्ती पर चर्चा होती है। चर्चा ये भी होती है कि आखिर क्या हमसे खता हुई कि दुश्मनी हो गई, और जब इस पर चर्चा होती है तो पुराने बात खुलते हैं और जब बात खुलते हैं तो लोग कहता है कि तुमने ये गलती किया था, अगर तुम ये गलती नहीं किए होते तो हम तुमसे दुश्मनी नहीं करते। तो Nitish Kumar भी ये कह चुके होंगे और जब Nitish Kumar ने कहा होगा कि तुम्हारे प्रदेश के नेताओं में अकड़ है और अगर इसमें चर्चा होगी तो samrat choudhary की चर्चा होगी। और अब देखिए, Amit Shah अपने नेताओं के साथ बैठक कर रहे हैं। ये बहुत बड़ी खबर है कि Amit Shah बिहार आते हैं पूर्वी क्षेत्रीय बैठक के लिए और अपने नेताओं के साथ भी बैठक शुरू कर देते हैं। और एयरपोर्ट पर देखा भी गया, सरकारी कार्यक्रम में शामिल होने आए थे Amit Shah, लेकिन उनके भी पार्टी के नेता उनको रिसीव करने जाते हैं। और उसके बाद Nitish Kumar के साथ अच्छी खासी बैठक होती है, बंद कमरे में लगभग दो से तीन घंटे तक बैठक चलती है। और उस बैठक के बाद Amit Shah अपने पार्टी के नेताओं के साथ बैठक करने निकल जाते हैं और ये बैठक लंबे समय तक नहीं चलेगा, लगभग एक घंटे तक ये बैठक चलेगा और उस बैठक में निर्णय लिया जाएगा दो हज़ार चौबीस। और उसके बाद कहा यह भी जा रहा है कि इस बैठक में भारतीय जनता पार्टी के कुछ नेताओं का क्लास भी लगने वाला है, क्योंकि आपको याद होगा जब खूब खबर चल रहा था कि Nitish Kumar भारतीय जनता पार्टी के साथ रिश्ता तोड़ सकते हैं, तब Amit Shah बिहार आए थे और उस समय उन्होंने अपने पार्टी के तमाम नेताओं की क्लास लगा दी थी। और उस समय भारतीय जनता पार्टी के तमाम नेताओं ने यह कहा था कि अब Nitish Kumar पर कोई भी टिप्पणी नहीं होगी। और अब लंबे समय बाद, लगभग डेढ़ साल बाद Nitish Kumar जो हैं वो Amit Shah से मिल रहे हैं। और अब आगे चर्चा देखिए क्या होता है। बहरहाल इस खबर में इतना ही, बने रहे हमारे साथ और देखते रहे The India Top.